दोस्तों, अभी आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे सामने है Mercedes Benz G L A two hundred petrol और ये गाड़ी सिर्फ चालीस हज़ार किलोमीटर चली हुई है। 2023 मॉडल है और आपको इस कार के साथ में कुछ इस तरीके की की देखने के लिए मिल जाती है। लॉक, अनलॉक और बूट ओपन का यहाँ पर आपको बटन मिलता है। दोनों कीज़ अवेलेबल हैं और ये गाड़ी सिर्फ चालीस हज़ार किलोमीटर चली हुई है और ये अवेलेबल है for sale. अगर किसी को भी जी एल ए petrol लेने में इंटरेस्टेड हैं कोई भी तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, आप डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर बात करूँ इस कार की इंश्योरेंस की तो वो भी अवेलेबल है, रिसेंटली रिन्यू हुई है, अगस्त 2025 तक अवेलेबल है। फर्स्ट ओनर ये कार है और यहाँ पर अगर आप चेकआउट करेंगे तो एकदम शोरूम कंडीशन के अंदर ये कार है, ग्रे कलर के अंदर है। इंश्योरेंस अगस्त 2025 तक अवेलेबल है और वो भी ज़ीरो डेप कॉम्प्रिहेंसिव जो इंश्योरेंस है वो यहाँ पर अवेलेबल है। जो लुक्स है वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। इस कार के ऊपर थ्री एम से पी पी एफ भी हुई है और इवन जो ग्लासेस हैं वो भी थ्री एम से ही पूरे टेंट हो रखे हैं, यानी कि फ्रंट साइड सनरूफ बैक सारे ग्लासेस जो है वो थ्री एम से पूरे टेंट हो रखे हैं, यानी कि प्रोटेक्टेड हैं। और जो पी पी एफ है वो भी कार के ऊपर हो रखी है। तो अगर आप में से कोई भी इंटरेस्टेड है G L A petrol two hundred लेने के लिए डायरेक्टली फ्रॉम द कस्टमर, तो वो इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकता है। बात करें अगर इसके डिटेल्स के बारे में तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि ये जो कार है वो 2023 मैन्युफैक्चरिंग की है, 2023 ही रजिस्टर्ड है अगस्त की, और ऑलमोस्ट एक साल हुआ है सिर्फ इस गाड़ी को और चालीस हज़ार ये कार चली हुई है। मैं एक बार आपको इसकी जो बैक लुक है वो भी चेकआउट करा देता हूँ। साइड लुक आप यहाँ पर देख सकते हो, बैक लुक आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो, ये आप साइड लुक यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। अब अगर मैं बात करूँ इस कार के फीचर्स के बारे में तो यहाँ पर अभी आप इसका पूरा जो फ्रंट लुक है वो चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर जो हेडलैम्प यूनिट है वो मिलती है। यहाँ पर आपको इंडिकेटर मिलते हैं, इसी के अंदर आपको जो पूरा डीआरएल वाला लुक है ये वाला और ये वाला वो पूरा मिलता है। यहाँ पर आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलता है, यहाँ पर आपको एलईडी मिल जाती है। तो काफ़ी अच्छा फॉर्म करता है ये ऑन होते हुए। यहाँ पर आपको mercedes का बड़ा लोगो मिल जाता है, फ्रंट ग्रिल मिलती है, न्यू शेप वाली ये mercedes है और यहाँ पर आपको mercedes Benz का लोगो देखने के लिए मिल जाता है। फ्रंट में आपको चार चार पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। नीचे अगर आप skid look skid plate checkout करेंगे तो क्रोम फिनिश के साथ में ऑफर की गई है और यहाँ पर चार पार्किंग सेंसर आपको नज़र आ, नज़र आ रहे होंगे।
और जब आप साइड लुक की तरफ में आते हैं तो कुछ ऐसा आपको यहाँ पर लुक देखने के लिए मिल जाता है। अलॉयज़ की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको जो अलॉयज़ हैं वो 19 इंचेस के ऑफ़र किए जाते हैं। पिरेली के टायर्स यहाँ पर दिए गए हैं। साइड में अगर आप देखेंगे इसके मोल्डिंग्स तो यहाँ पर अगर आप चेकआउट करेंगे जो क्लैडिंग्स हैं वो मिनिमलिस्टिक यहाँ पर दी गई हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती हैं। नीचे भी आपको सेम लुक ऑफ़र किया गया है, साथ में क्रोम की जो स्ट्रिप है वो यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। और साथ में ये जो पार्ट है ना, ये एज अ एसेसरी यहाँ पर लगा हुआ है। यहाँ पर आपको विंडो में क्रोम लाइनिंग नज़र आ रही है, ऊपर आपको रूफ रेल्स मिल जाती हैं, यहाँ पर आपको पैनोरामिक सनरूफ मिल रही है। और एक और चीज़ मैं आपको लोगों को बता दूं कि अंदर ऑटो फोरम के जो मैट्स हैं वो भी लगे हुए हैं, जो कि बाद में कस्टमर ने इसके अंदर लगवाए थे। यहाँ पर आप देख सकते हो पीछे भी आपको जो डिस्क ब्रेक्स है वो ऑफ़र की जाती हैं। बैक लुक अगर आप यहाँ पर चेकआउट करते हैं तो कुछ ऐसा आपको यहाँ पर लुक मिलता है। mercedes का लोगो आपको मिलता है, डिफॉगर यहाँ पर है, वाइपर यहाँ पर है, हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प यहाँ पर है। पीछे आपको नीचे जो एग्जॉट का लुक है वो यहाँ पर दिया गया है। चार पार्किंग सेंसर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। जो टेल गेट है वो आपको पावर टेल गेट यहाँ पर ऑफर किया जाता है, जो कि आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। काफ़ी अच्छा बूट स्पेस आपको यहाँ पर मिलता है। पार्सल शेल्फ आपको यहाँ पर मिल जाती है। यहाँ पर इसके नीचे आपको जो स्पेयर व्हील है वो देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि अनयूज्ड है, आज तक कस्टमर ने इसके अंदर नहीं लगवाया है। यहाँ से आप इस बटन को प्रेस करके इसको क्लोज़ भी कर सकते हैं। और ये है इसकी साइड लुक। यहाँ से आप कार की जो लुक है वो चेकआउट कर सकते हो। और कार के अंदर भी एक बार मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। कार के अंदर जो लुक्स है वो आपको कुछ ऐसी मिल जाती है। यहाँ पर अगर आप चेकआउट करेंगे तो ऑटो फोरम के जो मैट्स है वो यहाँ पर लगे हुए हैं। कार बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, वेल मेंटेन्ड कार है। यहाँ पर आपको मेमोरी फंक्शंस मिल जाते हैं सीट के लिए, लॉक अनलॉक। यहाँ पर आपको जो सिल्वर फिनिश का लुक है वो मिल रहा है। सारे ही जो भी पावर विंडोज़ हैं वो आपको one touch down and one touch up feature के साथ में मिलती है। यहाँ से आप टेल गेट ओपन कर सकते हैं, साथ में की से भी ओपन कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल आपको यहाँ पर सीट मिल जाती है। यहाँ पर ये आपको एक्स्ट्रा थाई सपोर्ट के लिए ये वाला पार्ट मिलता है, जो कि आप इसको कम और ज़्यादा अपने हिसाब से, अपने कन्वीनियंस के हिसाब से कर सकते हैं। यहाँ पर आपको हेडलाइट के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। पैनोरामिक सनरूफ आपको मिलती है, साथ में पीछे आपको मून रूफ भी मिलती है। और एक बार मैं आपको बैक साइड से इसका जो लुक है वो चेकआउट करा देता हूँ। सीट आपको पीछे कुछ ऐसी मिलती है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको यहाँ पर ऑफर किए गए हैं।
पीछे आपको बैक पॉकेट्स मिल जाती हैं जो कि थ्रेड के साथ में है। यहाँ पर आपको रियर एसी वेंट्स, यहाँ पर आपको दो सी टाइप चार्जिंग पोर्ट्स मिल जाते हैं। यहाँ पर आपके लिए स्पेस दिया गया है होल्डिंग के लिए। और बैक साइड से कुछ ऐसा आपको लुक मिलेगा कार का। इंटीरियर आप पूरा चेकआउट कर सकते हो। और अब हम कार के अंदर एंटर करते हैं। मैंने कार स्टार्ट कर लिया और आप यहाँ पर पूरा चेकआउट कर सकते हो। कुछ ऐसा आपको यहाँ पर लुक मिलता है। क्लस्टर आपको फुली डिजिटल में मिलता है। फ्लोटिंग जो यहाँ पर स्क्रीन है वो दे दी गई है, जो कि सिंगल स्क्रीन है। यहाँ पर आपको टच स्क्रीन मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो इसका क्लस्टर है वो यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। और ये आप पूरा यहीं से कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ से आप इसका क्लस्टर कंट्रोल कर सकते हैं और यहाँ से आप ये जो टच स्क्रीन है उसको कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो स्टीयरिंग व्हील मिलता है वो वन टच अप और रीच ऑप्शन के साथ में मिलता है। यहाँ से आप इसके जो गियर्स हैं वो लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको वाइपर कंट्रोल मिलते हैं। कुछ एसी वेंट का लुक आपको ऐसा मिलेगा। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो। डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है। यहाँ पर आपको जो एम्बिएंट लाइट है वो ऑफर की गई है। यहाँ पर आपको स्पेस मिलता है, wireless charging, type C port यहाँ पर है। यहाँ पर आपको दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको ये कंट्रोल मिलता है जिसको आप यहीं से अपने हाथों से इसको अपना जो है टच स्क्रीन है इसको आप ऑपरेट कर सकते हैं, which is a great update. और यहाँ पर आपको कैमरा मिलता है, साथ में आपको मोड सिलेक्शन का स्विच मिलता है, नेविगेशन आप यहीं से सिलेक्ट कर सकते हैं और जो नेविगेशन का व्यू है वो आप यहाँ पर भी ले सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे फीचर आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। ऊपर की साइड अगर आप चेकआउट करेंगे तो यहाँ पर आपको पूरा एलईडी लाइट वाला लुक मिलेगा और यहाँ पर आपको सनरूफ ओपन और क्लोज करने के लिए बटन ऑफर किया गया है। यहाँ पर आपको वैनिटी मिरर मिलता है सनशेड के ऊपर। इस साइड भी आपको सेम चीज़ ऑफर की गई है और यहाँ पर आप पूरा जो लुक है वो चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर भी आपको मेमोरी फंक्शंस मिलते हैं सीट के लिए और यहाँ पर आपको ग्लव बॉक्स कुछ ऐसा मिलता है। ये भी सीट आपको जो है मेमोरी फंक्शन के साथ में ऑफर की गई है। इलेक्ट्रिक सीट आपको यहाँ पर मिलती है। डैशबोर्ड का लुक आपको कुछ ऐसा मिल जाएगा। ऑटोमेटिक आईआरवीएम आपको यहाँ पर मिलता है। सो, कुछ ऐसा आपको लुक मिल जाएगा अंदर से। सो, अभी मैंने इसके जो हेडलैम्प यूनिट है वो ऑन कर दिया और आप जो इसका लुक है वो चेकआउट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा जो लुक है वो आपको यहाँ पर मिल जाता है जब इसके हेडलैम्प्स ऑन होते हैं। सो, अगर आप में से कोई भी GLA 200 लेने के लिए इंटरेस्टेड है तो डायरेक्टली आप कांटेक्ट कर सकते हैं। कार काफ़ी ज़्यादा नीट एंड क्लीन कंडीशन के साथ में है, सिर्फ एक साल पुरानी ये गाड़ी है। सो, मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर नंबर छोड़ रहा हूँ, आप डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं। और साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं कि जो कार है वो दिल्ली नंबर है।